नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। एनआईए के एक्शन से बौखलाई PFI, सबूतों के साथ हुई गिरफ्तारियों पर PFI ने केरल में बंद का किया आह्वान, कर्नाटक में किया बैन। अमित शाह का Bihar में दो दिन का दौरा, पूर्णिया से भरी विपक्ष के खिलाफ हुंकार, कहा 2024 में नीतीश लालू का होगा सूपड़ा साफ। केजरीवाल के चहेते मंत्री सत्येंद्र जैन को ईडी ने दिया बड़ा झटका, केस को दूसरे जज को ट्रांसफर करने की मांग पूरी, सत्येंद्र जैन जाएंगे हाईकोर्ट। कांग्रेस में अध्यक्ष पद के लिए कई उम्मीदवार, जल्द कांग्रेस को मिलेगा नया अध्यक्ष, बड़े नेता दौड़ में शामिल। UN में भारत ने चीन को कही दो टूक, आतंकवादियों पर बैन लगाने पर न हो गहरी राजनीति, आतंकियों को बैन करने में निष्पक्ष कार्रवाई की मांग दोहराई। आज की सबसे पहली खबर में बात PFI के ऊपर हुई एनआईए की बड़ी कार्रवाई की। PFI पर एनआईए ने अब तक की सबसे बड़ी कार्रवाई की है। PFI के कई बड़े-बड़े नेताओं को गिरफ्तार किया है, जिस पर PFI बौखला गई और केरल में बंद बुला लिया। सरकारी बसों में आग लगाना और पत्थरबाजी भी की गई, जिस पर कर्नाटक हाईकोर्ट ने एक्शन लेते हुए PFI को बैन करने का आदेश दे दिया, जिसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है, लेकिन विपक्ष इस पर बौखला रहा है। डॉक्टर साहब, PFI को कर्नाटक में बैन करने की तैयारी है, लेकिन विपक्ष क्यों बौखला रहा है?
देखिए, PFI दरअसल मुस्लिम समाज के अंदर इस तरीके से पेनिट्रेट कर चुका है कि कई सारे मौलवी मौलाना, कई सारे संगठन, कई सारे मदरसे और कई सारा जो फॉरेन फंडिंग होता है उसके ऊपर PFI का कब्जा है। और इसलिए आपने देखा होगा समाजवादी पार्टी तो फिर कांग्रेस पार्टी, इन लोगों को ये लग रहा है, ये छटपटाहट है कि PFI के ऊपर बैन हो जाएगा तो फिर इनकी मुसीबत बढ़ जाएगी, इनके लिए वोट कौन अरेंज करेगा। लेकिन ये समझिए कि किस तरह की मक्कारी है इन पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा, जो देश की इंटरनल सिक्योरिटी को बाकायदा आप ताक पे रखकर इस तरह के आतंकी संगठन के साथ खड़े हो जाते हो, जिसकी योजना ये है कि 2047 में वो हिंदुस्तान को एक इस्लामिक मुल्क घोषित करना चाहता है।
और तो और तमाम तरह की जो हिंसा, मर्डर, पॉलिटिकल असैसिनेशन, और तो और जिस हिसाब से आईएसआईएस के लिए रिक्रूटमेंट करने का जो पूरा धंधा PFI ने चलाया देश के अंदर में, मुसलमानों को भड़काने, दंगा भड़काने, इन तमाम आरोपों के बीच अब आप देखिए कांग्रेस पार्टी केरल के अंदर जहां ये PFI सबसे मजबूत है, उसके साथ एक टैसिट अंडरस्टैंडिंग में जाती है ताकि वायनाड से राहुल गांधी चुनाव जीत सके। और इसीलिए जब इनकी राजनीति खतरे में पड़ रही है तो इनको इतनी भी समझ नहीं है कि ये PFI देश को तोड़ना चाहता है, ये फिर से एक नया पाकिस्तान बनाने के एजेंडे पे है। सरकार से बड़ा सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि प्रधानमंत्री मोदी जी, अमित शाह जी, कब आप इस पे बैन लगाएंगे, कब आप इसके तमाम नेताओं को जेल के अंदर डालेंगे? पानी जो है वो सर के ऊपर से बह रहा है, जितनी जल्दी इनके खिलाफ कार्रवाई हो वो देश के लिए बेहतर होगा।
जी डॉक्टर साहब, एक तरफ PFI के खिलाफ एक्शन से पूरा विपक्ष बौखला गया है, तो वहीं दूसरी तरफ गृह मंत्री अमित शाह ने 2024 के लिए तैयारी शुरू कर दी है और विपक्ष को तगड़ा झटका देने के लिए Bihar के सीमांचल क्षेत्र में दो दिन का दौरा शुरू किया है, जहां से विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि 2024 के लोकसभा चुनाव में नीतीश लालू का सूपड़ा साफ होगा और 2025 के चुनाव में भी बीजेपी Bihar में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी, बीजेपी जंगल राज को खत्म करेगी। डॉक्टर साहब, अमित शाह ने Bihar की कमान अपने हाथ में ले ली है, क्या होगा विपक्ष का?
देखिए, जब पिछली बार अमित शाह पटना गए थे तो कई सारे बीजेपी के लीडर्स ने उनको कहा था कि भाई नीतीश कुमार की पॉपुलैरिटी बिल्कुल रसातल में चली गई है और हम एक ऐसे सरकार के हिस्सा हिस्सेदार बन चुके हैं जो लोगों की नज़रों में वो उनका उनकी साख खत्म होती चली जा रही है। It's a very popular unpopular government. तो अमित शाह जी ने ही कहा था कि हमें अगले दो चुनाव, लोकसभा और विधानसभा, वो नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही लड़ना है। लेकिन जिस हिसाब से नीतीश कुमार ने रंग बदला, तो आज अमित शाह की जो वाणी है उसमें भी एक बड़ा बदलाव दिखाई दिया। जगह उन्होंने कौन सा चुना? पूर्णिया। ये सीमांचल का इलाका है, ये वो इलाका है जहां कटिहार, किशनगंज से सटा हुआ ये पूर्णिया है। और इस सीमांचल में मुसलमानों की पॉप का जो पॉपुलेशन है वो हिंदुओं से ज़्यादा हो गया है। और वहाँ तमाम तरह के बांग्लादेशी, रोहिंग्याज और तमाम तरह की जो PFI की गतिविधि और सब कुछ जो है वहाँ पे चल रही है। ये वही इलाका है जहाँ से छह सीट लेकर चुनाव जीता था ओवैसी। तो आप समझिए कि अमित शाह ने कहाँ से इसकी शुरुआत की और उन्होंने वहाँ क्या कहा।
कि जो हिंदू समाज के अंदर लोगों के अंदर ये जो डर और खौफ का माहौल बन रहा है, किसी को डरने की आवश्यकता नहीं है। देश में प्रधानमंत्री की सरकार है, वो खुद गृह मंत्री हैं और इसलिए किसी को ये शक नहीं होना चाहिए कि कोई किसी की जान माल के ऊपर जो कोई खतरा है। लेकिन ये तो भाषणबाजी है। जिस हिसाब से जंगल राज वापस लौट रहा है Bihar में, Bihar के लोग दहशत में हैं और इसके लिए कुछ न कुछ जिम्मेदारी भारतीय जनता पार्टी के माथे भी है, क्योंकि उन्होंने एक ऐसे लीडर का साथ दिया, एक ऐसे लीडर को मुख्यमंत्री बनाए रखा जो जनता की नजरों में काफी अनपॉपुलर हो चुका था।
जी बिल्कुल, अमित शाह ने Bihar पहुंचकर विपक्ष को करारा झटका दिया है, तो वहीं ईडी ने भी केजरीवाल के मंत्री सत्येंद्र जैन को तगड़ा झटका दिया। ईडी ने मांग की थी कि सत्येंद्र जैन की जमानत याचिका को स्पेशल सीबीआई गीतांजलि गोयल की कोर्ट से दूसरे जज के पास ट्रांसफर कर दिया जाए, क्योंकि ईडी ने गीतांजलि गोयल पर आपत्तियों के बावजूद मामले की अनदेखी का आरोप लगाया, जिस पर अब कोर्ट ने सहमति जता दी है। अब इस मामले की सुनवाई विशेष न्यायाधीश विकास ढुल करेंगे। अब इस फैसले के खिलाफ सत्येंद्र जैन दिल्ली हाईकोर्ट में अपील करने वाले हैं। डॉक्टर साहब, क्यों केस को ट्रांसफर करवाया गया है और मंत्री जी हाईकोर्ट क्यों जाना चाहते हैं?
देखिए, ये कानूनी दांव पेच है। कौन जज क्या कह रहा है, किस तरीके से चीजों को देख रहा है, ये बिल्कुल उसके ऊपर कमेंट करना वो ठीक नहीं है।
जी।
आपत्ति थी कि बस इस जज से अलग करके दूसरे जज के पास जाना, वहां उनको मिल गई।
हम्म।
अब ज्यादातर केसेस में यही होता है कि एक बार इस तरह की अनुमति मिल गई तो मिल गई। सत्येंद्र जैन अब हाई कोर्ट जाएं, सुप्रीम कोर्ट जाएं, वापस उस जज के कोर्ट में ये केस नहीं जाने वाला, मामला खत्म हो गया। लेकिन सत्येंद्र जैन की दूसरी परेशानी शुरू हो रही है, क्योंकि हाई कोर्ट के अंदर एक और केस की सुनवाई अब शुरू होगी, जिसमें यह मांग की गई है कि यह आदमी तो कह रहा है कि कोरोना की वजह से मेरी याददाश्त चली गई।
जी। जी।
तो जिस व्यक्ति की याददाश्त चली गई, इसका मतलब है कि वो मेंटली सूटेबल नहीं है।
हम्म।
मंत्री पद तो जाएगा ही, विधायकी भी जाएगी, क्योंकि हिंदुस्तान के कानून में किसी याददाश्त के खो जाने वाले व्यक्ति को
जी।
किसी भी विधानसभा का सदस्य या लोकसभा राज्यसभा का सदस्य नहीं रखा जा सकता है। और ये सुनवाई जैसे ही हाई कोर्ट में चलेगी, क्योंकि उन्होंने ये बाकायदा डिक्लेयर्ड पोजीशन उनका है कि मेरी याददाश्त चली गई है, तो केजरीवाल से भी पूछा जाएगा कि क्या नटवरलाल साहब बताओ कि ये तुमने एक ऐसे व्यक्ति को मंत्री बना रखा है, उसको हटा नहीं रहे हो। एक तो वो जेल के अंदर है, ये कट्टर ईमानदार पार्टी का ये कट्टर ईमानदार मंत्री भ्रष्टाचार के केस में जेल के अंदर है, जमानत मिल नहीं रही है, और वो ये भी कह रहा है कि याददाश्त चली गई है। तो एक तो भ्रष्ट और दिमाग से पैदल व्यक्ति को केजरीवाल अब तक अपनी पार्टी में क्यों रखा हुआ है, विधायक क्यों बना करके रखा हुआ है, और तो और उसे अपने मंत्रिमंडल में क्यों बना करके रखा है। तो ये मुसीबत जो है और गहराता चला जा रहा है।
जी बिल्कुल, केजरीवाल के चहेते बुरे फंस गए हैं क्योंकि अब नए जज से पाला पड़ेगा। तो वहीं कांग्रेस को नया अध्यक्ष मिलने की तैयारी पूरी हो गई है, जिसमें कई बड़े नाम शामिल हो गए हैं। अभी तक अशोक गहलोत के नाम की चर्चा थी, लेकिन अब शशि थरूर, मनीष तिवारी, दिग्विजय सिंह के नाम की चर्चा भी होने लगी है, जिससे अध्यक्ष पद पर कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। लेकिन कौन होगा गांधी परिवार के लिए बेहतर अध्यक्ष, इसका जवाब मिलना बाकी है। डॉक्टर साहब, कौन हो सकता है गांधी परिवार के लिए बेहतर अध्यक्ष?
देखिए, गांधी परिवार का ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, जिस कंपनी का नाम है इंडियन नेशनल कांग्रेस। फैसला होना है दस जनपद के डिनर, डिनर टेबल पे। ये चार लोग फैसला करेंगे कि कांग्रेस का अध्यक्ष कौन होगा। जो जितना बड़ा गुलाम होगा उसकी चांसेस उतनी बेहतर हो जाएगी। ये चार लोग डिसाइड करने वाले सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा और उनके पति, यही चार लोग तो डिसाइड करते हैं कांग्रेस पार्टी में क्या होना है। अब दिक्कत क्या है कि जिस दूल्हे को ये सजाना संवारना चाहते हैं वो घोड़ी पे बैठना ही नहीं चाहता। वो कहता नहीं, हम जयपुर से वापस नहीं आएंगे, हमको जयपुर में ही रहने दो, हमको नहीं जाना है ससुराल दिल्ली, मुझे मुख्यमंत्री भी बने रहना है और मुझे अगर आप बनाते हो अध्यक्ष तो हम अध्यक्ष भी बने रहेंगे और हम चीफ मिनिस्टर भी बने रहेंगे। तो एक तो जद्दोजहद उधर चल रही है, दूसरी तरफ ये फर्जी इलेक्शन, ऐसा इलेक्शन जिसमें कौन वोट देगा इसका कोई पता ठिकाना नहीं, वहां बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके थ्रेटनिंग दी जा रही है। जो कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता जो हैं जयराम रमेश साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके क्या कहा कि खबरदार, अगर वो इलेक्शन हुआ तो कोई अपने विपक्षी जो कांग्रेस के आपस में ही तो लीडर्स होंगे, एक दूसरे के खिलाफ कोई कुछ नहीं बोलेगा। अगर आप एक दूसरे के खिलाफ बोलोगे तो ये ऐसा लगेगा कि भाई पार्टी के अंदर फूट है। अरे भाई, दुनिया में जहां जहां भी इस तरह के चुनाव होते हैं डेमोक्रेसी में, वहां वहां अगर कंपटीशन होगा, चुनाव होगा रियल सेंस में, तो अपोजिशन जो चुनाव जीतेगा वो सामने वाले कैंडिडेट की खामियां को तो गिनाएगा ही। अगर आप वो उस पर भी मना कर रहे हो तो इसका मतलब साफ है कि ये सब ढकोसलेबाजी चल रही है। बारह चौदह राज्यों से ये गुहार की जा रही है, राहुल गांधी अध्यक्ष बने, राहुल गांधी अध्यक्ष बने, राहुल गांधी यात्रा छोड़ के दिल्ली आ गए हैं। अब दिल्ली में फिर से ये प्लान किया जाएगा। अब दस हज़ार बीस हज़ार लोग सोनिया गांधी के घर के बाहर, कांग्रेस पार्टी के दफ्तर के बाहर, वहाँ पे आत्महत्या का ड्रामा शुरू कर दे कि भाई राहुल गांधी ही चाहिए, तो फिर क्या होगा? ये नाटक चल रहा है कांग्रेस पार्टी के अंदर, और इस नाटक की वजह से ये जो कांग्रेस पार्टी जो सोच रही थी कि यात्रा करके हम कांग्रेस पार्टी को रिवाइव कर लेंगे, वो और ज़्यादा नुकसानदेह साबित होने वाला है।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब। आखिरी खबर में बात भारत की चीन को लगाई गई लताड़ पर। चीन ने कुछ दिन पहले ही मुंबई 26/11 हमले के दोषी और पाकिस्तान परस्त लश्कर तैयबा के आतंकवादी साजिद मीर को ब्लैकलिस्ट करने के यूएन के प्रस्ताव पर रोक लगा दी थी, जिस पर बाद में भारत ने एक बार फिर से यूएन में आतंकवादियों को बैन करने में निष्पक्ष कार्रवाई की मांग को दोहराया है और चीन को लताड़ लगाते हुए कहा है कि आतंकवादियों पर बैन लगाने पर राजनीति न की जाए। डॉक्टर साहब, भारत ने जो दो टूक कही है चीन को, उससे चीन कुछ सुधार करेगा अपने आप में?
देखिए, चीन एक बहुत ही विचित्र किस्म का देश है।
जी।
ये अपने देश के अंदर एक किसी मौलवी मौलाना को दाढ़ी बढ़ाता हुआ नहीं देख सकता।
हम्म।
ये अपने देश के अंदर मुसलमानों को कुरान की स्टडी करने नहीं दे सकता।
जी।
ये अपने देश के अंदर कोई रोजा इफ्तार रखे तो उसको वो पोर्क खिला दे, शराब पिला करके उससे पब्लिक में बीच चौराहे पे उससे डांस करवाता है। मतलब ये कि बाउंड्री वॉल के अंदर अपने अपने बाउंड्री के अंदर उसे इस्लाम नहीं चाहिए, लेकिन बाहर उसे आतंकवादी से प्रेम है।
जी।
तो ये तो डबल स्पीक चीन का शुरू से रहा है।
हम्म।
नई बात क्या है? नई बात यह है कि भाई चीन पहले भी, चाहे जितने भी पाकिस्तान में हिंदुस्तान के खिलाफ जो मुहिम चल रही थी, जितने भी आतंकवादी जिसे डिक्लेयर किया गया, चाहे हाफिज सईद हो, चाहे जितने भी हो, जब भी कोई भी पाकिस्तान में बैठा हुआ आतंकी के खिलाफ कोई इंटरनेशनल बैन की बात होती थी, चीन जो है उनके साथ खड़ा हो जाता था।
जी। हम्म। जी।
लेकिन दिक्कत यह होती थी कि मनमोहन सिंह के ज़माने में चीन के खिलाफ कोई कुछ बोलता नहीं था, और ये कहते थे कि भाई इंटरनेशनल रिलेशन इस तरीके से नहीं चलता। ये उल्टा ज्ञान देते थे हिंदुस्तान की जनता को ये कांग्रेस वाले, कि सबकी इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल पॉलिसी होती है, फॉरेन पॉलिसी में किसी का कोई अख्तियार नहीं होता, ब्ला ब्ला समझा करके मामला खत्म।
जी। हम्म।
पत्रकार इस मसले को ना उठाए, इसके लिए जो है और भी मीडिया को मैनेज किया जाता था।
जी।
और जो पत्रकारिता के अंदर ये जो दिल्ली लुटेन में जो वामपंथी जो चाइना के दलाल बैठे हुए हैं, मामला को दबा दिया करते थे।
जी।
इस बार कायदे से सरकार ने लताड़ लगाई और चीन को एक्सपोज किया है कि ये काम गलत है, ये हिपोक्रेसी जो है वो ठीक नहीं है, ये निष्पक्षता नहीं है। और चीन के लिए सदमे वाली बात यह है कि आप बातचीत तो करते हो, आपको 370 के बाद जो आपने चढ़ाई करने की कोशिश की लेह लद्दाख के ऊपर, वहां भी आप परेशान हो गए, आपको अपने ट्रुप्स को पीछे ले जाना पड़ा खाली हाथ। हिंदुस्तान ने आपकी घेराबंदी क्वाड के साथ कर दी और अब जिस तरीके से हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को जलील किया हर इंटरनेशनल फोरम के ऊपर, वही ट्रीटमेंट मोदी सरकार अब चीन को दे रही है। और इसलिए चीन की परेशानी, चीन ज़्यादा इस सरकार से परेशान हो रहा है, क्योंकि ये सरकार कोई ऐसा मौका वो छोड़ती नहीं है कि जिसमें चीन को लज्जित किया जा सके।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए CAPITAL TV। हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और CAPITAL TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।